हेलो फ्रेंट्स मैं हुरेली सावल्या और आप देख रहें मैं रोटूब चैनल आरेस ओटोमोटिव तो भे आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सबसेडी कैसे मिलती हैं दोनों की प्राइसीं माय रिवव ट अप्लान क्या है दोनों के फायदे क्या है नुकसान यानि कि मतलब सभी चीज़े रिवोले कंपनी की दोनों ही बाइकों के बारे में तो इस वीडियो को पूरा देखे और ऐसा ही डेली चलता है वीडियो की पर से इंडिा की फॉर्ष्ट एनेबल बाइक थी यानि कि लोगों को क्या एक्सपेक्टेशन था कि कापी महंगे प्राइस में जो हैting भलत वाले उसे लन्च करेंगे बट ऐसा नहीं हुआ रिवर्ट ने उसे काफी डिसेंट प्राइस में जो है लॉंच कर दिया और इसी की वज़ासे जो है रिवर्ट कंपनी काफी ज़्यादा पॉप्यूलर हो गई इलेक्ट्रिक बाइक्स के मामले में तो दोनों ही बाइक की प्राइसिंग जो हो काफी डिसेंट है और काफी अच्छे जो है उसमें फाइदे देखने को मिलते हैं और कुछ यह से नुकसान भी है um ufact Pay Just a dirty work को सैनल फिए अर्वी 500 जो कि अभी अभी selling में चल रही है और बात में लॉच की ते दोनों ही मोडल काफी अच्छी थी दोनों की ही डिजाइन भी कापी अच्छे थे तो सबसे पहले दोनों के फाइदों के बारे में बात कर लेते हैं तो जो फाइद है वो काफ़ी जादा है जैसे की दोनों ही बाईकों में मुझे इसलिए बारिश में भी कोई भी दिक्कत नहीं है पूरी बाइक IP67 वाटरप्रूफ यानि कोई भी तरीक चैसे आपकी बाइक के देखनी को नहीं मिला काफी अच्छी बाइक है दोनों का ही लूग काफी अच्छा इस्टाइश लूग के साथ आती है और दोनों की अगर एक फीचर की बात करें तो बैए कुछ ऐसे फीचर है जैसे की मोबाइल कनेक्ट हो जाता है बैटरी को आप कहीं पर भी ले जाकर जार दोनान भी है रिवोल्ट कंपनी के साथ कुछ बाइक में ऐसा गलती नहीं है बट कंपनी जो है उतके साथ थोड़ा पंगा है क्योंकि सबसे पहले तो बाइक में जो मुझे एक थोड़ा डिसकोइंट में देखनी को मिला वह था बैटरी का वेट आपको जो है बैटरी को न लेटरी को निकाल कर कहीं पर भी ले जाना है कि हो जाता है क्योंकि अगर 10-12 kg होता तो समझने वाली बात थी कि कोई दिक्कत नहीं है बट 21 kg तो थोड़ा सा ज्यादा दिक्कत दे देता वैसे इतना ज्यादा भी दिक्कत नहीं देता क्योंकि 180 km की रेंच आपको जो है देखन के शोरूम होने के कारण क्या होता है कि आप कहीं पर भी इन बाइकों को नहीं ले सकते यह शहर है अहंदाबाद मुंबाई पूने देल ही अईदराबाद और चैन नहीं है छे शहरों में ही इनके शोरूम दिये गए अब मुझे बाइक लेने मैं रहता उसूरत में अगर कोई बात है तो भी डोक्तुमेंट लेकर जाना पड़ता है कोई खराब होती है तो भी उनके पाना पड़ेगा तो भाइए ऐसे थाइसों किलोमीटर तो भार बार नहीं जा सकते हैं इसलिए और कोई और सीति में रहता है तो उनके लिए दिक्कत हो सकती है और बार-बार सबसे पहले को लेने के बारे में बात करते हैं अब अगर आपको बाइक की डिलेवरी चाहिए तो रिवल्ट कंपनी को शायद रिवल्ट वाले देते तो ज्यादा बहतर रहता बट अगर शोरों से लेने तो दो option है एक option है full payment करके और दूसरा है my revolt package या my revolt plan आप जीसे बोल सकते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं full payment देखकर आपको बाइक कैसे मिल सकती है तो दोनों ही बाइकों के अगर on-road price की बात करें तो जो आर्वी 400 है उनका on-road price निकल के आता है 1,34,000 रूपीज और जो आर्वी 300 है उसका on-road price निकल के आता है 1,15,000 रूपीज तो दोनों ही बाइकों का on-road price तो मैंने आपको बता दिया तो अगर आपको full payment करके ले सकते हैं बट अगर आप full payment करके लेते भी है तो आपके साथ एक दिक्कत रहेगी कि अगर आपने full payment कर दिया माण लीजे कि वालों को दे दिये तो अगर मैं फूल प्लेमेंट करके लेता हूं तो मुझे जो वरंटी है वो कम मिलती है MRP के इसाब से MRP मतलब माई रिवोल्ट पेकेज में अगर आप बाइक लेते हैं तो उसमें वरंटी आपको ज्यादा मिलती है और MRP में जो है आपको टायर रिप्लेस्मेंट का या डिस्क रिप्लेस्मेंट का और यह सब भी ओप्षण मिलता है जहां पर जो फूल पेयमेंट करके आप लेते हैं तो फूल पेयमेंट में आपको यह सब ओप्षण जो है नहीं मिलते है और बाद में जो है आप यह सब ओप्शन जो है अपने गाड़ी के साथ में ले सकते हैं तो यह तो हो गया पूरा सिन फूल पेमेंट वाला आर्वी 400 के लिए फूल पेमेंट है 1,34,000 रूपीज और आर्वी 300 के लिए यह फूल पेमेंट 1,15,000 रूपे तो अब बात करते हैं MRP के बारे में MRP यान की माई रिवोल्ट पेकेज इन में जो है ज्यादा तर लोगों को confusion रहता है तो माई रिवोल्ट पेकेज में क्या होता है कि आपको तीन साल तक हर महिने रिवोल्ट वालों को पैसे देने पड़ते हैं आपकी बाइक के लिए तो यह पैसे जो है वो मोडल के ऊपर डिपेंट करते हैं आरवी 400 जो है उनके लिए आपको हर महिने तीन साल तक 4000 रुपे देने होते हैं और आरवी 300 के लिए 3000 रुपे हर महिने आपको देना पड़ता है और MRP में जो है आपको वोरंटी ज्यादा मिलती है एक फूल पेमेंट के हिसाब से बट अगर आप जो है आपके शहर में शोर करवाना पड़ता है तो यह सब थोड़ी दिक्कत रहती है जिसकी वजह से जो है MRP अगर आप उस सहर में नहीं रहते जहां से आपने बाइक लिए तो फूल पेमेट करके बाइक लीजे तो काफी अच्छा रहेगा और बाद में अगर आपको टाय रिप्लेस्मेंट और यह सबसीडी मतलब क्या कि आपको कोई भी चीज अगर लेते हैं वो अगर एंवर्मेंट को नुक्सान नहीं पहुचाती है तो यह सी चीजों को जो है गवर्मेंट जो है उसके उपर आपको थोड़े पैसे देती है जिसके वज़े से लोग उस चीज को ज्यादा करें तो कि आरवी चार सो जो है उसके साथ में आपको 32,000 रुपे की सबसीडी देखनी को मिलती है 32,000 रुपे का फाइदा काफी बड़ा हो जाता है और साथ में जो गवर्मेंट ने अभी नया जो रूल आया है कि इलेक्रिक बाइक जो होती है उनके साथ आर्टी ओ जो टेक्स होता है तो ऐसे कुछ फाइद है अब सबसीडी को माइनस करने के बाद आपको जो सबसीडी और आटिओ दोनों को अगर माइनस करें तो जो रिवल्ट चार सो है यानि के आर्वी चार सो वह आपको देखने को मिलते है करीब एक लाक रुपे में और जो आर्वी 300 है वह आपको द है इसमें कोई भी दिक्कत तो शायद नहीं होगे बट मुझे एक दिक्कत लगी कि भाई सर्विस में या कोई भी पार्ट है तो थोड़ी दिक्कत है अगर आप मुंबई या दिल्ली या एहमदाबाद जैसे शिट्टी में नहीं रहते तो तो बस आज की वीडियो में इतन डिल्लाइकन है उसे भी प्रेस कर दिजिए अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक किजिए ना भी अच्छे लगे तभी डिसलाइक कीजिए और नीचे कोमेंट में लिख दीजे कि आपको क्या अच्छा नहीं लगा या क्या सुदार करने की जरूरत है तो म